Hello, welcome to job finder दोस्तों। जैसा आप सभी को पता है, haryana police के फॉर्म दोबारा से अब भरे जाएंगे और haryana gk का haryana police कांस्टेबल के एग्जाम में 25% तक वेटेज रहेगा। इसी को देखते हुए हमने haryana gk की सीरीज स्टार्ट की है। प्रत्येक सीरीज में हम टॉप 30 haryana gk के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं और ये हमारा haryana gk का पार्ट 5 है। चलिए शुरू करते हैं और देखिएगा सभी के सभी क्वेश्चंस एमसीक्यू में हैं, तो अपना साथ साथ प्रैक्टिस सेट भी लगाकर चलेंगे और देखना आपके कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, डाकर किस प्रकार की मिट्टी है? ऑप्शन आपके सामने है, यदि आपको समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। डाकर किस प्रकार की मिट्टी है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, भारी मिट्टी। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने, हरियाणा का लगभग कितने प्रतिशत भाग अति सिंचाई की समस्या से ग्रस्त है या लवणीय है? राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन डी को दिया है 32%, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने, हल्की दोमट मिट्टी डैश मैदान में पाई जाती है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा इस प्रश्न का ऑप्शन सी, घग्गर और यमुना मैदानों में। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, भारी दोमट मिट्टी पाई जाती है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। बिल्कुल करेक्ट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन डी दिया है पलवल, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आपकी SSC परीक्षा की तैयारी को और भी मजबूत करने के लिए इंडिया का number one online education platform Unacademy 17 और 18 January को आपके लिए लेकर आ रहा है 3 स्पेशल टेस्ट सीरीज। ये टेस्ट सीरीज कंडक्ट की जाएंगी इंडिया के टॉप एजुकेटर्स द्वारा। 17 January को Abhinay Sharma सर लेकर आ रहे हैं free ace quant test series, जिसमें कंडक्ट किए जाएंगे 50 क्वेश्चन के 2 सेट्स। 18 January शाम 6 बजे Abhinay Sharma सर डिस्कस करेंगे इस टेस्ट सीरीज की एनालिसिस और सॉल्यूशन एक स्पेशल एनालिसिस क्लास में, जो होगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। 18 January से शुरू हो रहा है free practice CYQ test series, जिसमें quants, English, reasoning, general awareness और जनरल स्टडीज जैसे सब्जेक्ट्स में से करवाए जाएंगे करंट ईयर के क्वेश्चन, जिससे होगी आपकी SSC परीक्षा की तैयारी और भी मजबूत। आपकी करंट अफेयर के सब्जेक्ट की तैयारी को और भी मजबूत बनाने के लिए 18 January से कंडक्ट किए जा रहे हैं free daily current affair score booster test series, India का largest online SSC test series Pratiyogita Mantra sir द्वारा। इस टेस्ट सीरीज में प्रतियोगिता मंत्रा सर कंडक्ट करेंगे टेस्ट और उस टेस्ट का एनालिसिस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप Unacademy पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो यूज़ करें मेरा अनलॉक कोड jobfinder, एनरोल करें इस फ्री टेस्ट सीरीज में और एक्सपीरियंस करें Unacademy प्लेटफॉर्म को। यही नहीं, अगर आप Unacademy का प्लस Subscription लेंगे तो इस कोड से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा, जो कि ऑलरेडी अप्लाइड होगा। आपको Unacademy प्लस Subscription और इन टेस्ट सीरीज का लिंक और मेरा रेफरल कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Let's crack it.
क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, डॉक्टर कोपेन ने हरियाणा को विभाजित किया है। डॉक्टर कोपेन ने हरियाणा को विभाजित किया है। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, आर्द्र उपोष्ण और स्टेपी दोनों में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्तमान में हरियाणा की भौगोलिक स्थिति कितने भागों में बंटी हुई है? ये क्वेश्चन सभी को आना चाहिए जो भी हरियाणा के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। वर्तमान में हरियाणा की भौगोलिक स्थिति कितने भागों में बटी हुई है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चार भागों में। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा पुरस्कार कृषि में दिया जाता है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, ताऊ देवीलाल पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर एट, हरियाणा में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन वर्तमान में डैश में होता है। राइट आंसर होगा इसका option A, Bhiwani. Question number nine, Haryana में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन पहले डैश में होता था। तो देखो वर्तमान में भिवानी में होता है सबसे अधिक सरसों का उत्पादन। यदि हम पहले की बात करेंगे तो पहले जो है सबसे अधिक सरसों महेंद्रगढ़ में होती थी। ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस, हरियाणा में सर्वाधिक जामुन, किन्नू, आड़ू, गाजर का उत्पादन कौन सा जिला करता है? करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, सिरसा। देखिए सभी की सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये मैंने कई सारे क्वेश्चन जो हैं कल्चर से लिए हैं, फ्लोरिकल्चर से। राइट। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, हरियाणा में सबसे कम फूलों का उत्पादन कौन सा जिला करता है? सबसे कम फूलों का उत्पादन तो यहाँ होते हैं महेंद्रगढ़ में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हरियाणा में सबसे अधिक गुलाब की खेती डैश में होती है। गुलाब की खेती सबसे अधिक, तो ये कृषि से संबंधित प्रश्न है और आपके एग्जाम में ये बहुत इंपॉर्टेंट है haryana police के रिगार्डिंग अगर हम देखें तो गुलाब की खेती जो है यह होती है पानीपत में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने, चंडीगढ़ में रोज गार्डन में डैश सौ से अधिक प्रकार की गुलाब की प्रजाति है। और ये वाला प्रश्न आपके एक बार हरियाणा के एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। रोज गार्डन में कुल सोलह प्रकार की फूलों की प्रजाति है, सोलह सौ से अधिक प्रकार की फूलों की प्रजाति है जिसमें गुलाब की प्रजाति की हम बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, हरियाणा में सबसे अधिक गेंदे का उत्पादन कौन सा जिला करता है? सबसे अधिक गेंदे का उत्पादन करता है गुरुग्राम और झज्जर दोनों। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने, हरियाणा में सबसे अधिक सब्जी में डैश का उत्पादन होता है।
हरियाणा में सबसे अधिक सब्जी में डैश का उत्पादन होता है तो आलू का उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर 16, आम के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? आम के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है तो अंबाला, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 17 आपको फटाफट से आंसर देना है। हरियाणा का सबसे कम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन बी होगा पंचकुला। क्वेश्चन नंबर 18 है, सर्वाधिक फुहाड़ों में नलकूपों से सिंचाई हरियाणा में कौन से जिले में होती है? तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप आइडिया लगा सकते हैं महेंद्रगढ़ और भिवानी, इनका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 19, हरियाणा के किस जिले को गेहूं की टोकरी कहते हैं? तो किस जिले को बोलते हैं? सिरसा को बोलते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 20, संयुक्त रूप से धान का कटोरा किस जिले को कहा जाता है? संयुक्त रूप से धान का कटोरा, राइट आंसर ऑप्शन डी होगा करनाल, कुरुक्षेत्र, कैथल व जींद। देखो संयुक्त रूप से बात कर रहा है ये, ठीक है, संयुक्त रूप से धान का कटोरा तो हम इन सभी को बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, हरियाणा सरकार किसान रत्न पुरस्कार में कितने रुपए देगी? तो ये पुरस्कार की राशि है जो अभी हाल ही में चेंज हुई है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है अपने आप में। तो हरियाणा सरकार किसान रत्न पुरस्कार में कितने रुपए देगी? तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, option A. Question number 22, Kanwal Singh Chauhan को कृषि क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया गया था? कंवल सिंह चौहान को कृषि क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया गया था? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा पद्मश्री। नेक्स्ट क्वेश्चन इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन नंबर 23 है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हरियाणा के वीरों के पराजय का कारण था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हरियाणा के वीरों के विजय का क्या कारण था? हरियाणा के वीरों के पराजय का, ठीक है, हार का क्या कारण था? ऑप्शन डी करेक्ट होगा इसका, उपरोक्त सभी। अन्य रियासतों से सहयोग ना मिलना, सशस्त्र पर्याप्त मात्रा में न मिलना, ठीक है, शस्त्र होगा ये, और एक नेतृत्व न मिलना, यानी कि कोई भी लीडर का ना होना। 24 है, बॉक्सिंग का पावर हाउस किस नगर को कहा जाता है? पावर हाउस ऑफ बॉक्सिंग, तो भिवानी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए जिन्होंने दिया है राइट है। 25 नंबर क्वेश्चन मैच करेंगे, विधिवत शिक्षा न ग्रहण करने पर भी किस लोक गायक पर शोध कार्य हुआ है?
राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी पंडित लक्ष्मी चंद। 26 है, भक्त व संगीतज्ञ सूरदास किसके समकालीन थे? भक्त व संगीतज्ञ सूरदास किसके समकालीन थे? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अकबर के। 27 क्वेश्चन, पंडित जसराज शास्त्रीय संगीतज्ञ का जन्म कहाँ हुआ? पंडित जसराज जो है वो एक शास्त्रीय संगीतज्ञ हैं। आपसे एक प्रश्न ये भी आ सकता है, और इनका जन्म कहाँ हुआ है तो हिसार में हुआ है। 28 नंबर क्वेश्चन है, के एम पी का पूर्ण रूप क्या है? बहुत ही पुराना क्वेश्चन है। के एम पी का पूर्ण रूप क्या है? Kundli Manesar Palwal, option D correct होगा। क्वेश्चन नंबर 29 आपके सामने है, जुई नहर द्वारा प्रमुखतः किस जिले में सिंचाई होती है? किस जिले में होती है तो भिवानी जिले में। और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, शिल्पियों का कुंभ हरियाणा के किस मेले को कहा जाता है? शिल्पियों का कुंभ हरियाणा के किस मेले को कहते हैं? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन सी सूरजकुंड क्राफ्ट मेला। तो गाइज ये थे आपके टॉप 30 क्वेश्चन। बताना आपको आज का सेशन कैसा लगा और अपना स्कोर जरूर कमेंट करेंगे कि आपका स्कोर कितना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।